तो दोस्तों, जैसे जैसे इंडिया में क्रॉसओवर कार और compact suv कार की डिमांड बढ़ रही है, उसी तरह से कंपनीज भी इस सेगमेंट में लगातार अपनी न्यू न्यू कार को लॉन्च कर रही हैं। अभी हाल फिलहाल इस सेगमेंट में कई सारी गाड़ियां लॉन्च हो चुकी हैं। मैंने आपको बताया था कि nissan भी अपनी एक क्रॉसओवर compact SUV कार को इंडिया में लॉन्च करेगी, जिसका नाम होगा nissan magnite. और nissan magnite इंडिया की सबसे सस्ती एसयूवी कार होगी, जो कि आपको सबसे कम कीमत में मिलने वाली है। और इस कार के वेरिएंट के बारे में मैंने डिटेल में एक और वीडियो बना दिया है, लेकिन अभी इस कार के मेन हाईलाइट्स की ही मैं बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों, nissan magnite के इंडिया में करीब करीब कंपनी ने चार मेन वेरिएंट्स लॉन्च किए हैं, जिसके सब वेरिएंट होंगे दस वेरिएंट। इनके बारे में आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं। बाकी इस कार में आपको इंजन ऑप्शन की बात करें तो nissan magnite में आपको इंजन के लिए दो ऑप्शंस मिलने वाले हैं। दोनों ही इंजन एक हज़ार सीसी के होंगे, मतलब वन पॉइंट ज़ीरो लीटर के पेट्रोल इंजन के ऑप्शन होंगे। लेकिन एक इंजन टर्बोचार्ज होगा और दूसरा engine naturally aspirated normal engine होगा। नॉर्मल इंजन आपको ट्राइबर और क्विड जैसी कार्स में मिल जाता है और ये इंजन कम पावर जनरेट करता है 72 हॉर्स पावर की। लेकिन टर्बोचार्ज जो इंजन होगा वो ज़्यादा पावर जनरेट करने वाला है और ज़्यादा टॉर्क का आउटपुट भी देता है। 1.0 लीटर का टर्बो इंजन इसमें 100 हॉर्स पावर की मैक्सिमम पावर और 160 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट किया करेगा। नॉर्मल इंजन में आपको मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलेगा और टर्बो चार्ज वाले इंजन में आपको फाइव स्पीड मैनुअल और सीवीटी ऑटोमेटिक दोनों ट्रांसमिशन ऑप्शन मिलने वाले हैं। बाकी nissan magnite के Interior में कई सारे फीचर्स ऑफर किए गए हैं, जैसे कि touch screen infotainment system, digital instrument cluster, automatic climate control, push button start and stop जैसे कई सारे फीचर आपको nissan magnite में मिल जाते हैं। आप डिटेल में जानना चाहते हैं और वेरिएंट के हिसाब से जानना चाहते हैं तो आप दूसरे वीडियो को भी देख सकते हैं, उसमें आपको क्लियरली पता चलेगा और डिटेल में पता चलेगा कि कौन से वेरिएंट में किस तरह के फीचर मिलते हैं और कौन-कौन से फीचर इस गाड़ी में ऑफर किए गए हैं। बाकी nissan magnite का Extrior भी सेगमेंट के बाकी गाड़ियों को तगड़ा कंपटीशन देने वाला है और magnite में आपको तगड़ा Extrior मिल जाता है। कार के फ्रंट में एल शेप के डीआरएल्स दिए गए हैं जो कि बम्पर पर लगाए गए हैं। फ्रंट में एक बड़ी सी ग्रिल मिल जाती है जिसमें आपको साइड में क्रोम फ्लैट्स मिलते हैं और साथ ही में कार में stylish skid plate, sleek LED headlamp with DRLs, muscular design and look और side rear view mirror with turn indicator और डायमंड कट अलॉय व्हील्स शामिल किए गए हैं, जो कि कार के लुक को काफ़ी इन्हांस कर देते हैं और गाड़ी को सेगमेंट की बाकी गाड़ियों से काफ़ी हद तक मॉडर्न और स्टाइलिश भी बनाते हैं। कुल मिलाकर गाड़ी का Extrior भी काफ़ी हद तक सेगमेंट की बाकी गाड़ियों को कॉम्पिटिशन देगा और कार का बेस वेरिएंट इंडिया में आपको साढ़े पाँच लाख रुपए की कीमत में भी मिल जाएगा। nissan magnite के बेस वेरिएंट की शुरुआती एक्सशोरूम कीमत साढ़े पाँच लाख रुपए है और इस कार का टॉप वेरिएंट नौ लाख पचपन हज़ार रुपये की कीमत में मिल जाता है।
अभी हाल फिलहाल कंपनी ने इस कार की बुकिंग्स को ओपन कर दिया है और अभी आप इस टाइम आप गाड़ी को बुक भी करवा सकते हैं। nissan magnite की बुकिंग के लिए आपको 25 से तीस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे और आप इस कार को अभी हाल फिलहाल बुक करवा सकते हैं। तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर आपको एक कम कीमत में काफ़ी अच्छी एसयूवी कार चाहिए तो आप nissan magnite को भी अपनी लिस्ट में कंसीडर कर सकते हैं। बाकी डिसीजन आपका होगा कि ये कार आपके लिए बेटर है या नहीं, वो आपको डिसाइड करना है। आपको ये कार कैसी लगती है कमेंट करके बताइएगा। और इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।